अजमेर के जनाना अस्पताल के नजदीक सड़क पर खड़ी गाड़ी का शीशा तोड़कर पिचहत्तर हजार की नकदी और आईफोन चोरी करने के साथ ही गाड़ी को नुकसान पहुंचाने का मामला सामने आया है। इस वारदात का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है, जिसमें दो चोर वारदात को अंजाम देते नजर आ रहे हैं। पीड़ित ने किशनगंज थाने में मुकदमा दर्ज कराया है, जिसके आधार पर पुलिस जांच में जुटी है। पीड़ित रिंकू रावत ने बताया कि मंगलवार रात दो बदमाश जनाना रोड के नजदीक घर के बाहर खड़ी गाड़ी के पास पहुंचे और शीशा तोड़कर अंदर प्रवेश किया और गाड़ी चोरी करने के इरादे से अंदर तोड़फोड़ की, लेकिन वह कामयाब नहीं हुए, जिसके बाद उन्होंने गाड़ी के अंदर रखा आईफोन और पिचहत्तर हजार की नकदी पार कर ली और फरार हो गए। इस संबंध में किशनगंज थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। पुलिस ने मौका मुआयना करते हुए तफ्तीश शुरू कर दी है। दोनों आरोपी सीसीटीवी फुटेज में नजर आ रहे हैं, लेकिन उनकी शक्ल धुंधली दिखाई दे रही है। फिलहाल पुलिस जांच में जुटी है।
कौन सी जगह है और क्या घटना हुई है?
ये सर जनाना हॉस्पिटल के पास में है, ओजस्वी पब्लिक स्कूल के सामने और रावत होटल के पीछे है। ये अपने रावत एंटरप्राइज नाम करके अपना शोरूम है और यहाँ पे ऊपर ही मेरा रेजिडेंस है। तो रात को एक बजे के लगभग दो बंदे आए और उन्होंने आके इनका शीशा तोड़ा गाड़ी का और फिर उन्होंने इसका लॉक खोलने के लिए डेस्कपोर्ट को भी खोला, बोनट को भी खोला, लेकिन लॉक खोल नहीं पाए। तो इसमें दो बजे लगभग एक घंटा इनको मशक्क़त में लगे। तो गाड़ी तो बच गई, लेकिन इसके अंदर मेरा फ़ोन था आईफोन एक्स और मेरे बहत्तर हज़ार रुपये के आसपास लगभग कैश था, तो वो तो वो लेके चले गए और ये लगभग एक घंटे तक इन्होंने अपनी कार्रवाई करते रहे।
सीसीटीवी फुटेज में आ रहा है।
और यहाँ ये सीसीटीवी फुटेज में मेरे आए हैं, लेकिन उसमें क्या चेहरा थोड़ा क्लियर नहीं है, बाकी फुटेज में पूरा क्लियर है।
कितने जने दिख रहे हैं?
इसमें दो जने ही दिख रहे हैं सर।
कब की वारदात?
ये सर रात को आज अपने सत्ताईस तारीख को एक रात को एक से दो बजे के बीच की बात है।
लगभग कितने का नुकसान हो गया?
लगभग सर डेढ़ से दो लाख का नुकसान हो गया गाड़ी सहित।
रिपोर्ट करिए आपने?
रिपोर्ट सर अभी एप्लीकेशन तो दे के आए हैं ये किशनगंज थाने में।
कौन से थाने? ठीक, आपका परिचय।
रिंकू सिंह रावत, रूट संस्थान अजमेर।
ठीक।